एग्जाम हॉल में जब बैठे हैं, आंसर लिख रहे हैं, आंसर लिखते वक्त उस आंसर शीट पर कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। बहुत सारे बच्चे अक्सर कंफ्यूज रहते हैं इस चीज को सोचकर कि यार क्वेश्चंस का ऑर्डर कैसा हो। बहुत सारे बच्चों के मन में गलत धारणा होती है कि यार अगर हम सीरियल ऑर्डर में क्वेश्चन करेंगे ना तो अच्छा इंपैक्ट जाएगा, शायद सीरियल ऑर्डर में ही करना होता है, पहले वन फिर टू फिर थ्री फिर फोर फाइव। ना, ऐसा कुछ नहीं है। इस एग्जाम के दम पर, इस आंसर शीट के दम पर हमें चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है तो हमें अपनी सारी मेहनत, सारी स्ट्रेटजी इसी के अंदर डालनी होगी। सिंपल रूल, गोल्डन रूल, पूरे क्वेश्चन पेपर के अंदर जो क्वेश्चन बेस्ट आता है उस क्वेश्चन को सबसे पहले अटेम्प्ट करना है। जब एग्जामिनर के हाथ में मेरी आंसर शीट जाए और जब पहला पेज ओपन हो तो लगना चाहिए कि किसी प्रोफेशनल स्टूडेंट ने पेपर किया है, कि स्टूडेंट नॉलेज रखता है, उसको प्रेजेंटेशन भी आती है, अच्छे से लिखना जानता है। और ये सब चीजें सिर्फ उसी क्वेश्चन में आप कर सकते हो जो आपको बेहतरीन आता होगा। स्टार्टिंग की कुछ शीट्स पर सिर्फ टिक होना चाहिए, क्रॉस नहीं होना चाहिए। पॉजिटिविटी जगानी एग्जामिनर के माइंड में। तो ऑर्डर ऑफ क्वेश्चन कैसे, जो बेस्ट आता है वो पहले करना। क्वेश्चन नंबर पांच आता है पांच करो, फिर दो नंबर आता है दो नंबर वाला करो, उसके बाद चार नंबर आता है चार करो, उसके बाद फर्स्ट आता है फर्स्ट करो। ऑर्डर कोई भी हो, it has to be the best order as per each student, her student का वेरी करेगा। अब साथ ही साथ it has to be made sure कि अगर किसी क्वेश्चन के सब पार्ट्स हैं, those are to be done at one place only. अगर एक ही क्वेश्चन के सब पार्ट है और आप डिफरेंट डिफरेंट जगह पर कर रहे हो, मान लो फिफ्थ क्वेश्चन के चार पार्ट थे, आपको ए बी और डी आता था, सी नहीं आता था, अच्छे से आता था लेकिन उतना अच्छे से नहीं आता था, आपने क्या फिफ्थ क्वेश्चन का ए बी डी और उसके बाद सेकंड क्वेश्चन फिर फिफ्थ का डी कर रहे हैं, तो फिफ्थ के डी के नंबर नहीं मिलेंगे, फिफ्थ के डी के नंबर नहीं मिलेंगे। नहीं सर ऐसा कैसे हो सकता है, हमने किए, आप जो मर्जी बोलो, हमने तो आपको रूल बता दिया, सारे सब पार्ट एक ही जगह पर सॉल्व होने चाहिए। फिर बच्चा कहता है सर मान लो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में, पांच पार्ट होते हैं, एनी फोर करने होते हैं, बच्चे ने पांचों के पांच कर दिए। बच्चा कहता है सर मेरे को इसमें से बेस्ट फोर के मार्क्स मिलेंगे क्या? जी नहीं, जो आपने सबसे पहले किए वन टू थ्री फोर, जो सीरियल ऑर्डर में आपने पहले चार किए वही होंगे, जो लास्ट में किया उसको क्रॉस लग जाएगा, डज नॉट मैटर कि उसमें आपके ज्यादा नंबर आ सकते थे, उसको क्रॉस कर दिया जाएगा। हर पेपर, हर पेपर में हर क्वेश्चन जब भी अटेम्प्ट करेंगे it has to be solved on the fresh page. बच्चे वहां पर सोचते हैं, मान लेते हैं, मान लेते हैं ये शीट है, ये शीट है, ये प्रॉपर ए फोर शीट है, मान लो एग्जाम शीट ऐसी आई, यहां पर अगर आंसर खत्म हुआ 75% स्पेस के बाद, फिर तो बच्चे के माइंड में क्लियर है कि अगले पेज से ही मुझे जो है अटेम्प्ट करना है फ्रेश आंसर। लेकिन दिक्कत तब आती है जब बच्चे का यहां खत्म हो जाए, फिर बच्चे के मन में कश्मकश होती है कि यार शीट में तो अभी 25% स्पेस ही मुश्किल से भरी है, मैं अगली शीट पे करूंगा तो टीचर सोचेगा कि इसने शीट बर्बाद कर दी, तो क्या मैं यहीं से कर दूं। ये ये चीजें चलती हैं बच्चों के मन में, पता नहीं क्यों। एग्जाम फीस दी है ना भाई, इसके भी पैसे हैं। सिंपली फॉलो द रूल. हमें अच्छे नंबर लाने हैं। जो किया है टीचर को पता तो चले किया है। बच्चे दो आंसर्स के बीच में गैप ही नहीं रखते, टीचर को पता ही नहीं चलता। पहला क्वेश्चन सॉल्व चेक करते करते वो दूसरे के भी चेक करके और उसने मार्क्स एक ही क्वेश्चन के दिए आपको। तो यार ये तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि जितने क्वेश्चन के टीचर को दिखाकर आए कि भाई हमने ये ये क्वेश्चन किए हैं। तो हर आंसर फ्रेश शीट से स्टार्ट होगा। माइंड में कुछ नहीं सोचना कि यहां तो अभी इतनी सारी स्पेस पड़ी है या कम स्पेस है या ज्यादा स्पेस है, इररेलेवेंट थॉट। हमें सोचना है तो अपने फ्यूचर के बारे में और इस आंसर शीट के माध्यम से मैक्सिमम मार्क्स कैसे लेकर आऊं। Thank you guys.